हेलो फ्रेंड, आज इस वीडियो में दिखाने वाले हैं डिजिटल सेवा में न्यू अपडेट आया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। डिजिटल सेवा के होम में है, यहाँ एक नया सर्विस दिख रहा है, CSC service, इसमें क्लिक करना है। यहाँ मेंशन किया हुआ है डिजिटल सेवा में क्या क्या सर्विस मिलता है, सारा कुछ मेंशन किया हुआ है। आधार रिलेटिव है, एग्रीकल्चर है, बैंकिंग है, नीचे स्क्रॉल करना है, एजुकेशन रिलेटिव है, इलेक्शन रिलेटिव है, इलेक्ट्रिसिटी रिलेटिव है, गवर्नमेंट रिलेटिव है, हेल्थ रिलेटिव है, इंश्योरेंस रिलेटिव है, स्किल्स, ट्रैवल्स, अदर्स। पहले डिजिटल सेवा के होम में ये सब शो नहीं कर रहा था, अभी यहाँ नया अपडेट आया है। कोई भी अगर CSC ID लेना चाहता है तो यहाँ सर्विस देख सकता है, क्या क्या सर्विस मिलता है CSC के पोर्टल में। दूसरा अपडेट है डिजीमेल। डिजीमेल में क्लिक करना है। डिजीमेल भी अपडेट है, यहाँ से डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। डिजिटल सेवा में और भी अपडेट है और दिखाते हैं। लॉगिन में क्लिक करना है। डिजिटल सेवा में न्यू लॉगिन सिस्टम आ गया है। CSC ID डालना है, पासवर्ड डालना है। पासवर्ड को आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करना है। कैप्चा को अपडेट किया है, इस कैप्चा को यहाँ पे डालना है और सबमिट करना है। नीचे स्क्रॉल करना है। फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन भी आ गया है, यहाँ से आप पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। फॉरगेट पासवर्ड में क्लिक करना है। Digital Seva connect, forget your password, user name डालना है, रजिस्टर जीमेल डालना है, इस कैप्चा को एंटर कैप्चा डालना है, गेट ए न्यू पासवर्ड में क्लिक करना है। ऑप्शन खुल जाएगा, वहाँ से पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। अभी बैक चलते हैं। नीचे यहाँ ये सब पहले से ही एक्टिव था, information, connect, help, account. Digital Seva को लॉगिन करके दिखाना है। डिजिटल सेवा को लॉगिन कर लेना है। CSC ID डाल दिए, पासवर्ड डाल दिए, कैप्चा को यहाँ पे डालना है और सबमिट करना है। कैप्चा डाल दिए, सबमिट करना है। डिजिटल सेवा के डैशबोर्ड में आ चुके हैं। नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। डिजिटल सेवा के डैशबोर्ड में कुछ भी अपडेट नहीं किया है। CSC ने 4-5 अपडेट किया है। आज का वीडियो इतना ही था। Thanks for watching. Video अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।